2 minute mein yog.
नमस्ते, मैं हूं Acharya Pratishtha और हम पिछले एपिसोड्स के कंटिन्यूएशन में आज बता रहे हैं कि हृदय रोगी कौन सी योग की क्रियाएं करके लाभान्वित हो सकते हैं। ये मत समझिएगा कि सिर्फ इनको करने से आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे, ऐसा दावा हम नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, इनका नियमित अभ्यास आपको स्वास्थ्य की ओर एक कदम बढ़ावा जरूर देगा। हृदय मुद्रा कैसे करनी है, आप अपनी हथेलियों को बिल्कुल सीधा कर लेंगे और पहली उंगली के टिप को अंगूठे के रूट से इस प्रकार से छू देंगे, अंगूठे के टिप को दूसरी और तीसरी उंगली के टिप से छू देंगे और सबसे छोटी उंगली कनिष्ठिका बिल्कुल सीधी रहेगी और इसकी आकृति भी आप देख रहे हैं कि बिल्कुल हृदय जैसी बन गई है। हृदय मुद्रा में थोड़ी देर कैसे बैठेंगे कि हथेलियां आकाश की ओर रहेंगी, यानी पाम्स जो हैं वो कभी भी धरती की तरफ बिल्कुल नहीं रहेंगे, हमेशा आकाश की ओर ही रहेंगी। इस स्थिति में थोड़ी देर बैठना हृदय रोगियों के लिए बहुत ही लाभकारी है और सिर्फ हृदय रोगी नहीं, जिन्हें हृदय रोग नहीं है वो भी इसका नियमित रूप से अभ्यास करें तो हृदय रोग से बचे रहेंगे। साथ में आप करेंगे nadi shodhan pranayam. Nadi shodhan pranayam के लिए आपको ये देखना है कि आपका कौन सा स्वर, कौन सा नॉस्ट्रल चल रहा है। आप चेक करेंगे। इस समय मेरा दायां नॉस्ट्रल ज्यादा वर्क कर रहा है, तो मैं अपनी बाईं हथेली को ब्रह्मांजलि मुद्रा में अपनी गोद में टिका करके दाएं हाथ की तीसरी उंगली से लेफ्ट नॉस्ट्रल को बंद करूंगी और राइट नॉस्ट्रल से सांस भरती चली जाऊंगी। पूरा गहरा सांस लेना और ये ध्यान रहे कि बहुत तेजी से श्वास प्रश्वास आपको नहीं करना है। और फिर दाएं स्वर को बंद करके बाएं से सांस छोड़ देना है। पूरा एक्सहेल कर दें, जिससे एक्सहेल किया उसी से फिर से इनहेल करना और फिर दाएं से सांस छोड़ दें। हृदय रोगी यदि इसका नियमित अभ्यास करते हैं, आप 5 मिनट से शुरू कीजिए और 10 से 15 मिनट तक आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। सिर्फ दो चीजें याद रखनी है कि एक, आपको सांस बिल्कुल नहीं रोकना किसी भी स्थिति में, ना भीतर ना बाहर, और दूसरा, आपको बहुत फास्ट ब्रीदिंग भी नहीं करनी, फास्ट एक्सरसाइज भी नहीं करनी। नियमित रूप से इन दो क्रियाओं का अभ्यास करें, पहले बताई गई क्रियाओं का भी अभ्यास करें, अहिंसा का पालन करें, अपने साथ भी दूसरों के साथ भी। कल का एपिसोड जरूर देखें, कल हम आएंगे एक नई समस्या और एक नए समाधान के साथ।
2 minute mein yog.